आप देख रहे है धर्म शिक्षा जाएगी नक्षट्र आज का जेष्ठा रहने वाला है रातरी के 8 बच कर 7 मिनट तक दुपरंत मूल नक्षटर आरंव हो जाएगा प्रत्योहार में आज एसा कुछ नहीं है मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार जानना हो एक एक मुहुरतों गवयम जानन बारार रासियों का आज का रासिपल साथ ही हम जानेंगे आज का सुब समय, असुब समय, दिसासुल, सुब खादे रासिय उनुसर क्या खादे पतात आपके लिए सुब रहेगा रासिय उनुसर कौन सा रंग आपके लिए सुब रहेगा साथ ही इसी तरह के वीडियो देखेंगे के लिए हमारे चैनल धर्मसिक्छा को सब्सक्राइब जबूर करें अगर आप किसी प्रकार का जोतिस रत्न खईदना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नमबर दिख रहा है मा काली रत्न भंडार इनके पास सुध और उचित मूली पर रत्न मिलते हैं तुरन जाइए खरी दिए और जोतिस सलाह में भी आपकी ये मदद करेंगे और ये बिल्कुल भड़ोसे मंद है आप इनके सभी खईदे गए सुध रत्न को पहनिए और अपने परिवार को भी इसका लाब दिलवाईए मैं तो आज के 12 रासी का रासी फल आपको बता नारम करूँ उससे पहले आएए एक नज़र डाले आज के गरहों की स्तेदी पर क्योंकि गरहों की स्तेदी पर पूरा का पूरा रासी फल निरभर करता है आज राहु मेस रासी में, मंगल विरिस रासी में, केतुतुला रासी में, चंद्रमा बुद्ध, सुक्र, सूर्य, सभी एक साथ विश्चिक रासी में, सनी मकर रासी में, गुरु मीन रासी में विराजित है विश्चिक रासीम चंदर्मा रातरी के आठ बच कर 6 मिर्ट तक रहेंगे तो दुपान चंदर्मा का धनू रासी में प्रवेस हो जाएगा तो इनी से भी ग्रहों का मिला दाहाल आज की रासी फ्रम्यम आईए जानते हैं तो आईए बात करेंगे पहली रासी में शासी की में शासीम चंदर्मा आज आठमे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज आपको परिवार जोनों का साथ मिलेगा खास करके बड़े भाई भानों से मातापिता से भी कुछ आर्थिक सहयोग आपको मिल सकता है परिवार में सुख और सांती का माहौल बना रहेगा जिसके फ्रसुप गर में साकारतमकता भी रहेगी लेकिन आज आपके लिए लराई जहरे की योग बन रहें तो आपको सबसे अच्छे समन बना के भी रखने चाहिए खास करके सगे समन्धियों से और परोशियों से किनी-किनी जातकों को कोई अच्छा दोस्त भी मिल सकता है लेकिन किसी नए पर भरसा करने से पहले उसकी जाच ज़रू करें आज आपके जिद्धी रवये की वज़े से आपको कुछ नुक्सान भी हो सकता है तो कल्पनाओं के पीछे ना दो रहें सोच समझकर ही काम करें अगर अपने पिता और धर्मगुरू की सलाह से किसी कारी को अप करेंगे तो उसमें आपको सफलता की प्राप्ती भी होगी व्यापार अधन की बातके आज आपको व्यापार में करी चिनोतियों का सामना करना पर सकता है लेकिन इस चिनोति से घबराएं नहीं बलकि इसका सामना डटकर करें आज किसी से पैसे उधार लेने से बिर्गुल बचें आज कर लिए के पैसे आप जल्दी से चुका नहीं पाएंगे जुरा तक नोकरी कर रहे हैं उनके सहकरमियों के साथ उनके समझ बिगर सकते हैं आज आपके सहकर्मी आपके बड़े परतिदन दीवी सावित हो सकते हैं इससे बचने के लिए अपने सीनियर के सामने अपने आपको अच्छे से प्रिजेंट करें आज आपके खर्चों में विर्दीवी होगी व्यापपार और धन के बाद आई ये बात करते हैं विद्यार्थी की विद्यार्थीों के लिए आज के सामाने रहने वाला है अपने समय को बरबात करने से बचें समय का एक एक पल महतपूर्न है उस पल का लाब जो उठावें अभी अपना ध्यान सिर्फ परशिव अपने पढ़ाई परी लगावें स्वास्त की बात करत आज आपको स्वास्त अच्छा रहने वाला आपका लेकिन आपको अपने स्वास्त का ध्यान रखना चाहिए तले भूने और मसायदार खानों से दूर रहना चाहिए प्रेम समन्द की बात का जीवन साथी से हलकी नोग जोग के बाद अच्छे समन्द भी बनेंगे आपको कोई पार्टनर भी आज मिल सकता है लेकिन पार्टनर का चुनाओ करने में साब्धानी आपको बरतनी चाहिए प्यार के जार करने साथ बचना चाहिए आपको आज किन गुर अपने खाटे प्दाश में सामिल करेंगे आप तो आपके लिए सुभ रहेगा आपके लिए आज का सुभ रंगुलावी रंग लकी नम्मर पांच रहेगा बात करने वरिशासी की वरिशासीम चंदरमा साथ में इस्थान में विराजित है जिसके प्रसुप आज आप अपने बातों को समाज में मजबूती के साथ रख पाएंगे आपके बच्चों के साथ भी आपका समय अच्छा भी देगा कई माईनों में आज करने आपके चुनोतियों से भार रह सकता है आज अगर आपको जीवन का कोई बड़ा फैसला लेना हो तो किसी अनभवी लोगों के सलाह जोड़ ले आपके मन में आज कोई नाकारात्माक विचार आ सकते हैं जिससे कारे अस्थल्प पर प्रभावित भी होगा आज आपकी बोली गई बातों को आपके प्रतिद्दियों दोरा तोर मरोर कर भी पेस किया जा सकता है तो कुछ भी बोलते समय सब्धान ही बड़ते हैं किनी किनी जातकों के उनके पिता के साथ समझ बिगर सकते हैं तो यहां पर आपको सभने बरतनी चाहिए आज अगर घर से अपने बड़े कासिरवाद लेकर किसी काम के लिए निकलेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी ओफिस या व्यापार में आपके सहकर्मियों के साथ आपका दिन अच्छा बीतेगा व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार की द्रिश्टी से आज की आपके लिए अच्छा रहने वाला है जुआ तक व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाब हो सकता है समान व्यापारियों के बीच आपकी परतिष्ठा बढ़ेगी आवे सकता होने पर आपके भाई बाहनों से आपको आर्थिक मदद भी मिल सकती है नोकरी करने वाले जात्कों के लिए भी आज की नच्छा रहने वाला है आफिस में सहकर्मी और सीनियर के बीच आपका मान समान बढ़ेगा विद्यार्थी की बात के तो आपको आज लक्ष की प्राप्ति के लिए ज़्यादा महनत करने की आवे सकता है ज़्यादा महनत करेंगे तो आपको सफलता की प्राप्ति होगी स्वास्त की बात के तो स्वास्त की देश्टी से कुल मिला के आपके लिए च्छा दिन आने वाला है किनी किनी जातकों को किसी प्रकार की चिंता भी रह सकती है तो अपने स्वास्त का ध्यान रखें प्रेम समंद की बात के तो विवाहित जातकों को आज जीवन साथ ही का सहीयोग प्राप्त होगा जुरा तक और विवाहित हैं उन्हें कोई नया पार्टनर भी मिल सकता है आज के इन तामवे के बरतन में पानी पीते हैं तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबंग सुनराराण लकी नमर साथ रहने वाला है बात केंगे मिथन रासिकी मिथन रासिम चंदरमा छटे स्थान में विराजित हैं जिसके प्रसुब आज आज आपकी कारियों के दिखता रहेगी कारिय छित में परिवर्तन का मन भी हो सकता आपका आज आप अपनी वानी की मधूरता से बहुत सारे कारियों को लिप्टा सकते हैं अगर आप अपनी वानी पर 안कुस नहीं लगाएंगे तो बहुत साथ लोगों के अक्रोस का सामना आपको करना पर सकता है सासन और सत्ता के लोगों से कुछ सहयोग आपको मिल सकता है आपके पडिवार की परतिष्ठा भी बढ़ेगी अगर कुछ नया कारी आरहम करना चाहते हैं तो उसमें कुछ समस्य अथपन न हो सकती है मन में किसी प्रकार के बेचैनी या चिंताएं रह सकती है व्यापारो धन की बात के अगर कहीं आपके पैसे बकाया है तो वहां से पैसे वसूली की पूरी संभावना बन रही है पिछले गर्ज को आप चुका पाएंगे व्यापार में अगर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आ रही है तो उसे खत्म करना अब अधियावसेक हो गया है वरना इससे बहुत ज़्यादा हानी का सामना आपको करना पर सकता है विद्यार्थी की बात करें तो आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा लेकिन सफलता प्राप्त करने के लिए आपको और वियादा मेंनत करने की ज़रुरत है स्वास्ता की बात के जिन जातकों को जोरों का दर्द या गठिया से समन्दित समस्या रहती है उन्हें आज थोरे परिशानी का सामना भी करना पर सकता है आज आपको तनावपुर्न वातां ब्रेν में रहने की सला बिलकुल भी नहीं दि जा रही है प्रेम समंद के बात के आज आपका पारिबारी जीवन सुख में रहेगा जीवन साथी को समय दे उसे समझें इससे आपके प्रेम समन्द में नई उर्जा का संचार भी होगा लेकिन प्रेम समन्दों में सोच समझ का आगे बढ़े किसी तीसे व्यक्ति की वज़े से आपके प्रेम समन्द में दरारुथपन ना होने दे आज किन गेहूं से बनी वीचिये खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग पीलारंग लकी निमर्द छे रहने वाला है बात केंगे अब कारकरासी की कारकरासी में चंद्रमा पांच में अस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज आपको कई परकार के परेशानियों से मुक्ती मिल सकती है कलातमक कारियों में आपकी रूची बढ़ेगी आपके व्यक्तित में सकारतमक बदलाव आ सकता है आज अपनी माता के साथ कुछ समय जोरू बिताएं और उनकी मन इस्तिति को समझें इस से आपको असी मन की सांती प्राप्त होगी यदि आप साधी सुदा हैं तो आपके सस्वाल पक्स से किसी के साथ वाध भी आत हो सकते हैं तो यहाँ आपको सब्धाने बरतनी चाहिए आज आपने बच्चों की पराई को लिए कर चिनतित रह सकते हैं इसके लिए आपको अपने बच्चों की परहाई में रुची समझनी होगी, बच्चों को उनके केरियर के परती प्रेरीद भी करें। अपने आपको सोसल मीडिया और मुवाल फून से थादूर रखें, अब आपको अपने केरियर के परती सचेद भी हो जाना चाहिए। आज के नहीं हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुबन क्रीम किलर लकी नमर तीन रहने वाला है। बात केंगे सिंग रासी की। सिंग रासी मचेदरमा चौथे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज आपको अपनी बातें किसी पर थोपने की कोशिस ना करें। आपको यहां से नुकसान हो सकता है। आपके दोस्तों के साथ अच्छे समथ बनाके रखने का आपको प्रयास करना चाहिए। उनसे लड़ाई जगरे की संभावना भी बन रही है। सांती से अगर काम लेंगे तो आपके बहुत सारे कारी बन भी सकते हैं। अपने लगन और आत्मिश्वास से आप अपने कारियों को बहतर डंग से कर पाएंगे। जूरा तक मीदिया से जुले हुए हैं उनके लिए आज के नच्छा रहने वाला है। व्यापार अधन की बात के तो आज आप अपने साहस और प्राक्रम के बल पर अपने कारी छेते में इस्तिति को सुधार सकते हैं। आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा। यस और किरती में ब्रधी भी होगी। आपके व्यापार में तेजी देखने को मिलेगा। अपने काम पर फोकॉस रहें। इससे आपको फाइदा होगा। नोकरी करने वाए जातकों के अपने सीरी राधी काडियों से आज मतभेद बर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको साब्धाने निश्ची तोर पर रखनी चाहिए। अपने फिजूल खर्चों पर भी नियंदर रखना चाहिए आपको। विद्यार्थी की बात करें तो आज विद्यार्थियों को सिक्षा के छेतर में सुभफलों की प्राप्ती होगी तो डटकर मेहनत करें सफलता ऐसी से मिलेगी। स्वास्त की बात करें जिनजात को को जोरों का दर्द रहता है। उन्हें थोरे परिशानी का सामना करना पर सकता है। आज आपका ब्लेड पेसर नॉर्मल रहेगा वियायाम करें योग करें से आपको स्वास्त में फायदा भी होगा। प्रेम समन की बात के आज आपके जीवन साथी के साथ किसी दूसरे के वज़ा से मतवेद उत्पन नहों सकते हैं कुछ भी ऐसा सूचने से पहले बातों को गहराई से जनने की कोसिस करें आज किने मसूर की डाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबर्ण केसर यारेंग लगी नुमर 9 रहने वाला है बात केंगे अब कन्यारासी की कन्यारासीम चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजी थे हैं जिसके प्रसुप आज आपको आपके छोटे भाईबानों का सहयोग प्राप्त होगा आप किसी जरुत्मन ब्रक्ति को धन का दान जरूर करें इससे आपको भी जीवन में फायदा होगा आपके पिता या उच्चे धिकारियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा सामाजी कारियों में आपके रुची बनी रहेगी मन में नएने विचार आएंगे इन विचारों को सहेच कर अपने जीवन में आगे बढ़ें स्वाधिष्ट भोजन का आज आनन्द रुठा पाएंगे परिवार के साथ किसी धार्मी कियातरा पे जाने की योग बन सकते हैं या धार्मी कारी करने के आउसर भी प्राप्त हो सकते हैं आज किसी गलत फैमी के कारण आपके और आपके प्रियेजिनों के बीच लड़ाई हो सकती है तो यहाँ पे साथाने भी बढ़ते हैं व्यापार और धन की बातके आज आपको आपके केरियर में सफलता की प्राप्ती होगी आज आप अपने विरोधियों पर विजय प्राप्त कर पाएंगे आर्थिक मामलों में आपको सफलता की प्राप्ती होगी परिवार के किसी वक्ति से आपको धनलाब भी हो सकता है जो आतक नोकरी करते हैं उनको आफिस में ऐसे लोगों से साधान रहना चाहिए जो उनके दोस्तों हैं लेकिन उनकी छवी बिगारने की कोशिस करते रहते हैं विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज किन मिलादा रहने वाल है पढ़ाई से आपका मन भठक सकता है ऐसी में अपने लक्ष का ध्यान करेंगे तो आपको फायदा होगा स्वास्त की बात के तो आज आपको अच्छा रहने वाला आपका चुस्ती और फुर्दी का अनभव भी करेंगे लेकिन आपको मौसमी विवानियों से सचेत भी रहना चाहिए प्रेम समन्त की बाकेत आज आप जीवन साथी के साथ समय बिताएं इससे आपको और आपके जीवन साथी को दोनों को अच्छा महसूस होगा आज के चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग गुलाबी रंग लगी निम्मर रहने वाला साथ बात केंगे तुलारासे की तुलारासेम चंदरमा दूसरे स्थान में विराजित हैं जिसके प्रसुब आज आपका मन आत्मी स्वास से भरपूर रहेगा लेकिन मन में नकारतमक विचार भी आ सकते हैं चोटी मोठी परिशानिया आएंगी लेकिन उन परिशानियों पर विजय प्राप्त करने की कोजिस करें कुछ नए विचार आपके लिए फाइदे मन साबित हो सकते हैं आज अगर आप किसी की मदद करते हैं तो उसका फाइदा आपको भी कहने कहीं मिलेगा बिना जांच परताल के किसी व्यविशाय या कानूनी दस्तावेज पर हस्ताक छर्टों बिल्कुल भी ना करें इससे आप मुस्किलों में परए सकते हैं व्यापार अधन की बातित आपको व्यापार में लाव होगा व्यापार में जो भी आपके प्रतिजंदी हैं उन पर आप विजय प्राप्त कर सकते हैं जुरा तक नोकरी करते हैं उनके लिए आज के नच्चाराने वाले आपके सिनियर या बॉस आपके कारी से प्रभावित हो सकते हैं लेकिन आपको सलाह दी जाती है कि अपने बॉस के सामने खुद की पैर भी ना करें इससे निगेटीव में जा सकते हैं आप विद्यार्थी की बात करत प्रतिजुक्ता पर इच्छा की त्यारी करने वाले विद्यार्थी अपने दिर इच्छा सकते हैं से लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं तो अपने पढ़ाई पर ध्यान रखें स्वास्ता की बात करत आज आपको मौसमें विवानियों को लेकर सतरकता रखनी चाहिए आपके सारेक और मानसिक बिमारी की जड़ आपका दुख हो सकता है वियायाम करें खुली हवा में ठहलें आपके स्वास्ता के लिए अच्छा रहेगा प्रेम समन्द की बात के ता अपनी बात हैं अपने जीवन साथी पर थोपने से आज कलह की स्तिते पन हो सकती है आपने जीवन साथी को बराबर कादिकार दें इससे आपके समंद मधूर बने रहेंगे आज किन हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग आसमानी रंग लकी निमर दो रहने वाला है बात करेंगे विश्ची क्रासी की विश्ची क्रासी में चंदर मां पर्थामस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आपको आपके दोस्तों का सहीयोग प्राप्त होगा आज कोई भी निर्न आएं भावकतावस ना लें ऐसे निर्नों से आप परिसानी में परे सकते हैं बेरोजगार जातकों को रोजगार की प्राप्ती भी हो सकती है आपको आज भागे का साथ मी मिलेगा परिवार के किनी दो सदस्यों के बीच आज मनमोटाओ रह सकता है आज अगर पूरे परिवार के साथ कोई धार्मिक कारिक करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी लेकिन आपको आपके सहकर्मियों का सहयोग भी प्राप्त होगा लेकिन ध्यान रहे वह आपके काम का केडिट भी लेने का प्रयास करेंगे आज किसी सुनुशनाई बातों पर आँख मूंद कर भरसा ना करें सच्चाई को पर्खें तब ही आगे बरें व्यापार अधन की बात करें व्यापारियों को आज कोई भी निर्णे बहुत ही सोच समझ कर लेना चाहिए किसी अचानक सहय चुनुटियों का सामना आपको करना पर सकता है तो इसके लिए पहले से ही सचेत रहें अगर कहीं निवेश करने का मन बना रहे हैं तो एक बार अनभवी लोगों की सलाह जोड लें कर्ज लेने साथ बिल्कुल बचें विद्यार्थी की बात करें आज आपका मन परहाई में लगेगा आप जिस लक्ष की प्राप्ति चाहते हैं उसके लिए अच्छी योजनाव बना कर करीब मेनेद करें सफलता में भी लेगी आपको स्वास्त की बात करें तो आज आपको अपने स्वास्त के परती सचेत रहना चाहिए जिन जातकों को हाय ये लोग ब्रेट पेसर की सिकायत रहती है वह आज अच्छा महसूस भी करेंगे प्रेमस्मंद की बात करेंट आज आपके जीवनसाथी के साथ आपकी नोग जोग भी हो सकती है बात में सब कुछ ठीक भी हो जाएगा और विवाही जाथक प्रेमस्मंद में कोई भी निया रिस्ता बनाने से पहले सामनेवाले को अज़र पढखें आज आपके प्रेम समन में किसी प्रकार के चिंता उत्पन न हो सकती है आज किन केला खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबन लाल रान लखी नमर नौ रहने वाला है बात केंगे धनुरासिकी धनुरासिम चंतरमां 12 Mickey स्थान में विराजीत है जिसके प्रसभ आज अगर आप किराय के मकान में रहते है तो मकान मालिक के साथ आपके समाद भी गर सकते हैं तो यहां पे साथधानी पड़ते हैं आज आपको संतान के तरफ से खुशी हो सकती है परिवार में सकारतमक बातावरन निसकन बनेगा किसी पुरानी समस्या का अंत भी संभव है आपके आत्मिस्वास में कमी आ सकती है साथ ही अपने वानी पर नियंतन भी रखें क्योंकि आज आपके लराई जहर की योग भी बन रहे हैं आफिस में आपके सिनियर आपको किसी काम को लेकर उफसा सकते हैं धैरी से काम ले या एक सोची समझी साजिस भी आपके खिलाब हो सकती है व्यापार अधन की बात के तो आज आपको व्यापार में हानी का सामना करना पर सकता है अगर आज किसी के साथ पार्टनर से व्यापार करते हैं तो उनके साथ मिलकर आप अपने व्यापार को लाब में ले जा सकते हैं अगर अच्छी योद्ना बनाएंगे और उस पर अमल भी करेंगे तो आप अपने हानी को लाब में बदल सकते हैं विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों का मन चंचल रहेगा, पढ़ाई का लावा अन्यचीयों में समय बरबाद ना करें, अपने पढ़ाई पर धियान लगावें। सिक्षा के छेतर में विद्यार्थियों को आज दिक्कत का सामना भी करना पढ़ सकता है। स्वास्ति की बात करें आज आपका मन असांत रहेगा, मेडिटेशन करना आपके लिए लाबदायक सी दो सकता है। जो जातक हाय बलेट प्रेसर डैबटी ये दिल की रोगी है, उन्हें अपना ध्यान विश्यस्तवर पर रखना चाहिए। प्रेम समन्द की बात करें प्रेम समन्दों के लिए आज की अच्छा रहने वाला है, जीवन साथी को समय दें और उनकी भावनाओं के कदर करें। इससे आपके प्रेम समंधों में मिठा सुत्पन होगी प्यार के जहार करने के लिए आज के नच्छा रहने वाला है आज के दूद से बनी वी चीए खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग महरून रंग लकी नमर 3 रहने वाला है बात करेंगे मकररासी की मकररासी में चेंदरमा 11 वे स्थान में विराजित है जिसके प्रसुब जो मेहनत आपने बीते दिनों में किया है उसका फल आपको अब मिलेगा जिसके कारण आपके आत्मी स्वास में विर्दी होगी आज कोई भी नया कारी करने के लिए प्रेरित भी रहेंगे और इस नये कारी में आपको सफलता भी मिलेगी नए लोगों से मिलना और दोस्ती होना संभव है आपको कुछ पारिवारिक समस्या का सामना भी करना पर सकता है लेकिन अगर आप अपने बुद्धी का इस्तेमाल करेंगे तो पारिवारिक समस्या सुधारने में आपको सफलता प्राप्त होगी आज आपके धहरी में कमी आ सकती है जिसके कान आपके बने हुए कारी भी बिगड़ सकते हैं व्यापार उधन की बातकेत आज आप अपने बात करने की छमता और काम करने की छमता से अपने व्यापार में विर्धी कर पाएंगे आपकी आए में बढ़ोतरी होगी जो जातक नोकरी कर रहें उनके सीनियर अधिकारी उनसे परसन न रहेंगे आज किसी को कर्ज देने से बिल्कुल बचें अबर कोई बहुत जरत्मन्वक्ति ना हो तो उसे पैसे उधार ना दें ऐसे पैसे आपके डूब सकते हैं विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज किने अच्छा रहने बाद है आज आपने पढ़ाई के लिए अनुकूल इस्तिति का अनफ़ाव करेंगे तो ऐसी इस्तिति का लाव जो उठावें ज्यादा ज्यादा अपनी पढ़ाई पर ध्यान दें स्वास्ति की बात कर आज आप अपने खानपान का ध्यान रखें लेकिन यह सब होने के बाब जूद आपके रिस्ते मधूर बने रहेंगे जीवन साथी या प्रेमी पेमी का के साथ समय बिदाएं इससे आपके प्रेम समन्द अच्छे बनेंगे आज किन चांदी के बरतन में खीर खायेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबं गुलावी रंग लकी निम्मर चार रहेगा बात करेंगे कुम्बरासे की कुम्बरासीम चंदरमा दसमें स्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज आपके कारे छेत में आपको समान की पाप्ती होगी आप जो भी काम करते हैं उसमें आपको प्रोथसान मिल सकता है आपके प्रतिद्वंदियों को परास्त करने में आपको सफलता की पाप्ती होगी अपने घर के कारियों में आज आप व्यस्ति भी रह सकते हैं संतान का ध्यान रखें संतान के तरफ से थोज जिनता आपको आज रह सकती है भगवान के प्रति आपकी आस्था बढ़ेगी आज घर में कलह का माहौल भी बन सकता है आज आप आत्मी स्वास से भरपूर रहेंगे परन्तु पिता के स्वास्ति से थोचिनतित भी रह सकते हैं व्यापार उधन की बात के तो आज आप अपने आत्मी स्वास भरपूर होने के कारण मांसिक तरपर मजबूत नजर आएंगे जिसका फाइदा आपको भी व्यापार में मिलेगा जो या तक नोकरी कर रहे हैं उन्हें अपने सह कर्मियों से चुनोती मिल सकती है जो भी साथ में काम कर रहे हैं आपके उन से चुनोती मिल सकती है आज आपके खर्च भी ज़्यादा हो सकते हैं तो अपने फिजूल खर्चों पर नियंतन जरूर रखें विद्यार्थी की बात के तो आज आपके मित्र आपका ध्यान परहाई से बढ़का सकते हैं मोगाल फोन में ज़्यादा समय बरबाद ना करें अपने पढ़ाई पर ध्यान दें स्वास्त की बात के तो आज आपके अपने स्वास्त के परती सचेत रहना चाहिए कोई पुरानी विवारी आपका परिसान कर सकती है कोई जातकों को जोरों का दर्द परिसान कर सकता है तो हल्का वियायाम करना आपके लिए अतियूत्तम रहेगा प्रेम समंध की बात करें प्रेम समंधों के लिए आज के अच्छा रहने वाला है जीवन साथी के साथ आज आप समय बिता पाएंगे साथ ही आप यह भी जान पाएंगे कि आपका पाथनर आप से कितना प्यार करता है आज किन उर्द की डाल खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग फिरो जी रंग लखी निमर साथ रहने वाले हैं बात करेंगे मीनडासी की मीन दासिम चंद्रमा नौए स्थान में विराजित है जिसके फ्लसुप आज आप अपने बातों को समाज में अच्छे रंग से रख पाएंगे जिसके फ्लसुप आपके चाहने वालों के संख्या में विर्दी भी होगी अगर आप रादनिति से जुले होएं तो उसका भर्पूर लाब भी आपको मिलेगा आपके संतान का सह 수도 आपको प्राप्त होगा कोई पुराना फसावा रुका हुआ कम आपका पूरा हो सकता है सरकारी कारियों से आपको सफल्ता मिलेगी आज आपको आपके मित्रों का सहीयोग भी प्राप्त होगा, आज आप मानसिक सांती का अनभवी करेंगे, लेकिन कुछ जातक किसी अज्यात भाय से आज परिसान भी रह सकते हैं व्यापार और धनकी बात का हैं, चाहे व्यापार करते हो जॉब करते हो, आपके अधिनस्त क्रमचारियों का सहीयोग आपको प्राप्त होगा, किसी करीबी मित्री अस्सके समंध्यों की मदद से व्यापार में लाब भी हो सकता है, आज आपके व्यापार एक परतिजन दी आज किन अच्छा रहने वाला है और फिस में कोई नई जीमेदादी आपको दी जा सकती है आपके ट्रांसपर होने की योग भी बन रहे है विद्यार्थी की बातकर विद्यार्थियों के लिए आज किन अच्छा रहने वाला है जो विद्यार्थी परतोकता परिक्षा के तैय बिताएं इससे आपको उचा और जीवन साथी को नीचा दिखाने की कोशिश तो भूल कर भी करने से आज आपको पजना चाहिए इससे वादव्यात की स्थेजित पर न हो सकती है जिन और विवाहित जातकों को साथी की तला से उनके खोज पूरी हो सकती है आज के निगर दू बजकर 29 मेर तक इससमय में कोई भी नया कारी आरण करेंगे तो में आपको सफलतात लगेगी तो मित्रों यहां पर मैंने आपको आज का संपून रासी फल बताया है कल के संपून रासी फल के लिए जूर रहे हैं धर्मसिक्षा के साथ और देखते रहे हैं धर्मसिक्षा जय माता दी